हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं यूपी सरकार के 28 लाख कर्मियों पेंशनरों के लिए खुशखबरी। सीएम योगी ने महंगाई भत्ता देने का प्रस्ताव देने का प्रस्ताव करने का वित्त विभाग को दिया निर्देश। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके। साथ ही यदि आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। यूपी सरकार के 28 लाख कर्मियों पेंशनरों के लिए बड़ी खबर। सीएम योगी ने महंगाई भत्ता देने का प्रस्ताव करने का वित्त विभाग को दिया निर्देश। केंद्र सरकार की तरह उत्तर प्रदेश के राज्य कर्मियों को बड़ी बढ़ी दर से महंगाई भत्ता अर्थात डीए और पेंशनरों को महंगाई राहत डीआर जल्दी मिलने जा रहा है। बुधवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस संबंध में वित्त विभाग को निर्देश दिए हैं। उत्तर प्रदेश के राज्य कर्मियों को बड़ी देर से बढ़ी दर से डीए और पेंशनरों को डीआर जल्द मिलने जा रही है। लखनऊ केंद्र सरकार की तरह उत्तर प्रदेश के राज्य कर्मियों को बढ़ी दर से महंगाई भत्ता डीए और पेंशनरों को महंगाई राहत डीआर जल्द मिलने जा रही है। बुधवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस संबंध में वित्त विभाग को निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि कोरोना संक्रमण काल में राजकीय कर्मियों के स्थगित किए गए डीए को जारी करने के संबंध में वित्त विभाग तैयारी कर रहे और जल्द प्रस्ताव प्रस्तुत करें। सीएम योगी के इस फैसले से उत्तर प्रदेश के 28 लाख कर्मचारियों और पेंशनरों को लाभ मिलेगा। कोरोना से जंग लड़ने की खातिर वित्तीय संसाधन जुटाने के लिए राज्य सरकार ने पहली जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक राज्य कर्मियों को, शिक्षकों को बड़ी दर से महंगाई भत्ता और पेंशनों को महंगाई राहत भुगतान पर पिछले साल चौबीस साल सॉरी चौबीस अप्रैल को शासनादेश जारी कर रोक लगा दी थी। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें।
राज्य कर्मचारियों और पेंशनरों को 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020, 1 जनवरी 2021 को दिए जाने वाले डीए और महंगाई राहत की अतिरिक्त किस्तों का भुगतान नहीं किया गया है। अब राज्य सरकार 16 लाख कर्मचारियों को 11 फीसद डीए के साथ तनख्वाह बढ़ने वाली है। राज्य कर्मचारी 18 महीने से वेतन और पेंशनर अपनी पेंशन बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं। कर्मचारियों को अभी सत्रह फीसदी की दर से डीए का भुगतान हो रहा है। डीए डीआर के मामले में राज्य सरकार की पेंशन केंद्र से समानता है, इसलिए राज्य सरकार के केंद्र के निर्णय का अनुसरण करती रही है। इस आधार पर कर्मचारी संगठनों ने भी राज्य कर्मचारियों को जुलाई से अट्ठाईस फीसद <coughs> की दर से डीए भुगतान करने की मांग शुरू कर दी थी। चुनावी वर्ष में राज्य सरकार कर्मचारियों को बड़ी दर से डीए का भुगतान करने में देर नहीं होगी। डीए में ग्यारह फीसद की वृद्धि से राज्य कर्मचारियों के वेतन में खासा इजाफा होगा। उदाहरण के तौर पर पचास हज़ार रुपये मूल वेतन पाने वाले कर्मचारी की तनख्वाह में पचपन सौ रुपये और एक लाख मूल वेतन पाने वाले की पगार में ग्यारह फीसद पगार में ग्यारह हज़ार रुपये का इजाफा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। TET point by Mohammad Yusuf Ali. धन्यवाद।